कक्षा नौ गणित, मैं आर एस प्रसाद आज आप लोगों को प्रश्नावली ग्यारह दशमलव दो अर्थात चतुर्भुज का भाग तीन कराने जा रहा हूँ। चलिए देखिए, इसमें पहले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो ये हमारा प्रश्न है पहला, समलंब चतुर्भुज ए बी सी डी की भुजा ए डी का मध्य बिंदु ई तथा ए बी समांतर है डी सी के। बिंदु ई से होकर ए बी के समांतर खींची गई रेखा बी सी को एफ पर मिलती है। ये बी सी है, इसको एफ पर मिल रही है। सिद्ध कीजिए कि एफ रेखाखंड बी सी का मध्य बिंदु है। मतलब ये है कि ये एक समलंब दिया हुआ है ए बी सी डी, जिसमें ये भुजा और ये भुजा समांतर है, मतलब ये वाली भुजा समांतर कर दीजिए। इसके बाद क्या करा, ये मध्य बिंदु है ई, किसका, ए डी का, और ये समांतर रेखा खींची गई है ए बी के और एफ पर काटती है। सिद्ध ये करना है कि एफ बिंदु भी बी सी का मध्य बिंदु है।
चलिए बच्चों, आज प्रश्नावली ग्यारह दशमलव दो चालू करने से पहले जो है मैं ये बताना चाहूँगा मध्य बिंदु प्रमेय होती क्या है और कैसे उसको अप्लाई करेंगे, तो ये जानना बहुत ज़रूरी है और जब तक ये प्रमेय समझ में नहीं आएगी तब तक इसके प्रश्न नहीं हो पाएंगे। तो समझते हैं बच्चों क्या है। ये आपका एक त्रिभुज दिया हुआ है, त्रिभुज में ए है, बी है और सी है। इसमें डी और ई मध्य बिंदु दिए हैं। ए बी का मध्य बिंदु डी दिया है और ए सी का मध्य बिंदु ई दिया है। फिर से समझ लो, ये त्रिभुज ए बी सी दिया हुआ है जिसमें डी जो है ये ए बी का मध्य बिंदु है और ई जो है ए सी का मध्य बिंदु है। तो यहां पर हमने क्या करा, डी ई को मिला दिया। अब डी ई के बारे में विचार करना है, तो ये ध्यान रखना, जब क्या है डी व ई किसके, ए बी व किसके, ए सी के मध्य बिंदु हैं, तो होगा ये क्या होगा, तो जो डी ई है ये समांतर हो जाएगा बी सी के। और भी कुछ खास बात होगी, डी ई जो है होगा हमेशा आधा होगा बी सी का। ये प्रमेय ढंग से याद कर लेंगे, अगर ये प्रमेय याद है तो आप लोग आसानी से क्वेश्चनों को कर लेंगे हल, कोई दिक्कत नहीं होगी प्रश्नों को हल करने में। फिर से समझ लीजिए इसमें क्या है, ये है ए बी सी त्रिभुज दिया हुआ है जिसमें ये डी बिंदु मध्य बिंदु है ए बी का और ई भी जो है मध्य बिंदु है ए सी का। तो ये जो डी ई रेखा है इसके समांतर होगी और इसकी आधी भी होगी। यही प्रमेय बोलती है और इसी प्रमेय के आधार पे हमें सारे प्रश्न करने हैं। तो आशा करता हूं अगले प्रश्न आप लोग कर लेंगे और मैं करके दिखाता हूं अभी।
तो बच्चों ये पहला प्रश्न है इसका। इसमें जो दिया हुआ है ये ए बी सी डी एक समलंब दिया हुआ है। समलंब में ये भुजा इसके समांतर दी हुई है, ध्यान रखना है। इसमें ए बी सी डी समलंब है और ई ए डी का मध्य बिंदु, ये इनकी ये बिंदु ए जो है ए डी का मध्य बिंदु दिया हुआ है हमें। सिद्ध क्या करना है कि एफ जो है बी सी का मध्य बिंदु, यानी ये एफ जो है वो इसका मध्य बिंदु होगा, ये सिद्ध करके दिख। उपपत्ति लेते हैं तो उपपत्ति से पहले बच्चों रचना करनी पड़ेगी हमें। तो रचना में देखो क्या करना है, तो रचना में यहां पे लिख देता हूं। रचना में क्या है, ये हमने रचना बना दी है ऐसे। क्या करा हमने, बी से डी को मिलाया या बी डी को मिलाया और जो ये बिंदु पी पर काटता है, ठीक है ना, जो ई एफ को पी पर काटता है। चलिए देखिए क्या हुआ, उपपत्ति में क्या हो जाएगी। उपपत्ति में हमें ये वाला त्रिभुज लेना है, ये वाला त्रिभुज लेके चलना है। कौन सा त्रिभुज, त्रिभुज डी ए बी में क्या क्या है, इसमें ई मध्य बिंदु है और ये समांतर है। क्या समांतर है, ई एफ समांतर किसके है, ए बी के। तो इसका मतलब क्या हुआ, ई पी जो है वो समांतर होगी किसके, ए बी के। अब इसका ई मध्य बिंदु हुआ तो पी भी मध्य बिंदु होगा। तो चूंकि ई ए डी का मध्य बिंदु है इसलिए क्या होगा, पी जो है वो ए डी बी का मध्य बिंदु होगा, पी डी बी का मध्य बिंदु होगा। चलिए अब दूसरी तरफ बढ़ते हैं बच्चों। अब ये वाला त्रिभुज ले लेते हैं। कौन सा त्रिभुज, त्रिभुज लेना है हमें, ये त्रिभुज है इधर वाला त्रिभुज बी डी सी में। इस वाले त्रिभुज में क्या होगा बच्चों, ध्यान रखना कि ये तो मध्य बिंदु हो ही चुका है, ये समांतर है रेखा इसके, चूंकि ये वाली रेखा इसके समांतर दी हुई है तो ये आधी भी समांतर ही होगी। यानी क्या हुआ, पी एफ समांतर है किसके, ए बी के, या ऊपर कह दीजिए डी सी के, एक ही मतलब है डी सी, क्योंकि ये आपस में समांतर है। और पी क्या हुआ, मध्य बिंदु है, पी बी डी का मध्य बिंदु है। इसलिए क्या हो जाएगा, एफ जो है वो बी सी का भी मध्य बिंदु होगा, एफ बी सी का मध्य बिंदु होगा।
ये यहीं पे सिद्ध हो जाता है, यानी यहाँ पे इति सिद्धम लिख देंगे। ये आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। एक बार फिर से समझ लीजिए बच्चों क्या है इसमें। ये एक त्रिभुज दिया हुआ, मतलब आपको पहले समलंब दिया हुआ है, तो ये और ये समांतर है और ई जो है इसका मध्य बिंदु है। तो पहले हमने क्या करा, ये रचना करके मिला दिया है, इस वाले त्रिभुज में ले लिया गया है। त्रिभुज में लेते ही क्या होगा, इसका ये तो हमें समांतर पहले दी हुई है, ये मध्य बिंदु है इस एडी का, तो ये पी भी इसका मध्य बिंदु होगा। अब दूसरी तरफ से लेना है, इस वाले त्रिभुज में लेना है, इसमें ये जो है इसके समांतर है, हमें पता है, और ये पी अभी सिद्ध करा कि हमने इसका मध्य बिंदु है, तो ये एफ भी इसका मध्य बिंदु होगा। यही हमें सिद्ध करना था। तो मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा बच्चों, कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है काम।
प्रश्न दो ए बी सी डी एक समचतुर्भुज है और पी क्यू आर एस क्रमशः भुजाओं A B, B C, C D और डी ए के मध्य बिंदु है। दर्शाइए कि चतुर्भुज पी क्यू आर एस एक आयत है।
ये क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपका। दिया हुआ क्या है, P A B C D, एक ये समचतुर्भुज है, मतलब चारों भुजाएं इसमें बराबर दी हुई हैं। समचतुर्भुज का मतलब क्या होता है, चारों भुजाएं हमें बराबर है इसमें। और जो पी क्यू आर एस, ये पी है, क्यू है, ये आर है और ये एस है, ये सारे क्या है, इनके मध्य बिंदु है इन्हीं भुजाओं के। इनको मिला देना है, इसको मिला दीजिए, इसको मिला दीजिए और इसको मिला दीजिए यहाँ पे, और इसको भी मिला दीजिए। तो ये जो पी क्यू आर एस दिखाई दे रहा है ये एक आयत होगा, ये हमें सिद्ध करके दिखाना है। तो चलिए बच्चों देखते हैं जरा कैसे करना है सिद्ध। तो उपपत्ति की तरफ बढ़ता हूं मैं। उपपत्ति में क्या करना है, इसको मिला देना है, इसको आप मिला दीजिए। पहले एक को मिला देते हैं। तो रचना करनी थी तो बच्चों रचना में लिख देना इसको। रचना में क्या हो गया, बी डी को मिलाया, ये रचना का पद आ जाएगा बच्चों। बी डी को मिलाना, ऐसे ए सी को भी मिलाना होगा। अब इसमें एक बात देखिए, उपपत्ति में ले रहा हूं मैं, तो सबसे पहले इसी त्रिभुज की बात कर लीजिए, इस वाले त्रिभुज की बात कर लीजिए, त्रिभुज ए बी डी में, त्रिभुज ए बी डी में क्या हो जाएगा, पी और एस, ए बी और ए डी के मध्य बिंदु हैं। क्या लिखें हम, पी व एस क्रमशः किस किस के, ए बी व ए डी के मध्य बिंदु हैं।
उस मध्य बिंदु से क्या हो जाएगा, जो ये पी एस है वो बी डी के समांतर हो जाएगा और इसका आधा भी हो जाएगा। इसलिए क्या हो जाएगा, पी एस समांतर किसके हो गया, बी डी के, और पी एस जो हो गया वो हाफ ऑफ बी डी हो गया। इसको हम समीकरण नंबर एक कह देते हैं। ऐसे ही सिमिलरली नीचे वाले त्रिभुज को ले लीजिए, ये वाला जो त्रिभुज दिखाई दे रहा है त्रिभुज बी सी डी, त्रिभुज बी सी डी में इसमें देखो क्या है, क्यू और आर जो है इनके मध्य बिंदु हैं। तो यहां लिखेंगे क्यू व आर किस किस के, बी सी व सी डी के मध्य बिंदु हैं। ये जब मध्य बिंदु हो गया तो ये जो क्यू आर है वो समांतर हो गया बी डी के, क्यू आर समांतर हो गया बी डी के, लेकिन क्यू आर ही क्या होगा, हाफ ऑफ बी डी भी हो जाएगा। ये समीकरण नंबर दो हो गई। अब समीकरण एक व दो से देखो क्या बात आ गई, समीकरण एक व दो से बहुत काम की बात है बच्चों। देखो ये रेखा इसके समांतर है और आधी है, ये रेखा इसके समांतर और आधी है, इसका मतलब ये दोनों बराबर है क्योंकि ये खुद में एक ही आ रहा है। इसलिए क्या हो गया, पी एस बराबर हो गया क्यू आर के और पी एस समांतर भी हो गया क्यू आर के। ठीक इसी प्रकार क्या लिखेंगे, ठीक इसी प्रकार क्या हो जाएगा, पी क्यू और आर एस बराबर हो जाएंगे और समांतर हो जाएंगे। क्या क्या हो जाएगा, पी क्यू बराबर किसके हो जाएगा, आर एस के, और पी क्यू समांतर हो जाएगा आर एस के। इसलिए क्या हो गया, ये जो चतुर्भुज है कौन सा, पी क्यू आर एस एक आयत होगा। बस बच्चों यहीं तक करना था। इसमें एक और बात बताएं खास कि ये दोनों आपस में बराबर क्यों नहीं हुए, क्योंकि सम चतुर्भुज के विकर्ण आपस में बराबर नहीं होते हैं, ध्यान रखना है। सम चतुर्भुज के विकर्ण परस्पर बराबर नहीं होते हैं। देखो ध्यान से, ये एसी कभी भी बराबर नहीं होगा बीडी के, एसी बड़ा है, बीडी यहाँ पर छोटा दिखाई दे रहा है, हालांकि सारी भुजाएं इसमें सब बराबर है हमारी।
प्रश्न तीन, ए बी सी डी एक आयत है जिसमें पी क्यू आर और एस क्रमशः भुजाओं A B, B C, C D और डी ए के मध्य बिंदु हैं। दर्शाइए कि चतुर्भुज पी क्यू आर एस सम चतुर्भुज है।
ये क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका ग्यारह दशमलव दो एक्सरसाइज का। सबसे पहले हमें दिया है ए बी सी डी एक आयत है, तो सबसे पहले लिख लीजिए दिया है, क्या दिया है, चतुर्भुज ए बी सी डी एक आयत है।
ये आयत हो गया बच्चों। अब क्या करना है, ये जो पी क्यू आर एस दिखाई दे रहे हैं ये इनके मध्य बिंदु है, ए बी का, सी डी का और C, A B, B C, C D और डी ए के मध्य बिंदु दिए हुए हैं। तो चलिए ये भी लिख लेते हैं, पी क्यू आर व एस क्रमशः किस किस के, A B, B C, C D व डी ए के मध्य बिंदु हैं। ये मध्य बिंदु हो गया। और इसमें सिद्ध जो करना है, देखिए क्या है, सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है बच्चों कि ये जो चतुर्भुज दिखाई दे रहा है P Q R S, P Q R S क्या है, एक सम चतुर्भुज है, एक सम चतुर्भुज है। ऐसा कुछ हमें सिद्ध करना पड़ेगा। तो चलो देखते हैं इसमें सम चतुर्भुज को हम कैसे सिद्ध करके दिखाएंगे। अब यहां पर बात आती है रचना करने की थोड़ी सी, तो देख लेते हैं, रचना वगैरह भी करना चाहो तो कर सकते हैं आप। तो यहां मैंने इसको मिला दिया है, ये देखो ध्यान से इसको, ये रचना है, एसी को मिला दिया, ऐसे ही आप बीडी को भी मिला देंगे। तो पहले हम एसी की बात कर लेते हैं। रचना में लिख रहा हूं, रचना में पहले लिख देते हैं एसी व बीडी को मिलाया। मैं अभी बीडी को नहीं मिला के दिखा रहा हूं, इसमें डिस्टर्बेंस खड़ा हो जाएगा नहीं तो। तो चलते हैं हम उपपत्ति की तरफ। उपपत्ति क्या कह रही है, तो पहले हम ये त्रिभुज ले लेते हैं, ये वाला त्रिभुज लेते हैं, त्रिभुज डी ए सी में, त्रिभुज है डी ए सी में। देखो ध्यान से, एस और आर मध्य बिंदु हैं इसके, तो ये रेखा इसके बराबर हो जाएगी और इसके समांतर होगी और इसकी आधी हो जाएगी। तो क्या क्या लिखना है यहां, एस व कौन सा, आर, क्रमशः किस किस के, ए डी व डी सी के मध्य बिंदु हैं। इसलिए क्या हो जाएगा बच्चों, इसलिए ध्यान रखना कि ये एस आर समांतर हो जाएगा ए सी के और S R half of A C भी हो जाएगा। ये समीकरण नंबर एक आ गई। इसी प्रकार त्रिभुज बदल दीजिए, त्रिभुज नीचे वाला ले लीजिए, त्रिभुज ए बी सी में यहां क्या होगा, पी और क्यू जो है मध्य बिंदु है, पी व क्यू क्रमशः किसके मध्य बिंदु हैं, देख लीजिए बच्चों, ए बी और बी सी के, ए बी व बी सी के मध्य बिंदु हैं।
चलिए बच्चों, मध्य बिंदु ले लिया। मध्य बिंदु से क्या हुआ कि ये जो पी क्यू है वो इसके समांतर हो जाएगा, यानी पी क्यू समांतर किसके हो जाएगा, ए सी के, और पी क्यू ही क्या होगा, हाफ ऑफ ए सी हो जाएगा। ये समीकरण नंबर दो हो गई। समीकरण एक व दो से क्या बात आ जाएगी बच्चों, देखो ये इसके समांतर भी है और इसका आधा भी है, ये इसके समांतर है और इसका आधा भी है, इसका मतलब ये दोनों बराबर हो गए। तो क्या हो जाएगा, इसलिए एस आर बराबर किसके हो गया, पी क्यू के। इसी प्रकार क्या लिखना है, इसी प्रकार क्या हो जाएगा, पी एस बराबर क्यू आर हो जाएगा, यानी कि पी एस बराबर क्यू आर और पी एस समांतर क्यू आर के हो जाएगा। इसलिए क्या हो जाएगा, चतुर्भुज पी क्यू आर एस एक सम चतुर्भुज होगा। इसमें एक बात बतानी और चाहिए थी हमें जो नहीं बताई है, क्योंकि इसके विकर्ण बराबर होते हैं इसलिए ये भुजाएं भी आपस में बराबर हो जाएंगी। ध्यान रखना, आयत के चूंकि विकर्ण बराबर होते हैं इसलिए इनकी ये भुजाएं चारों समान होगी। ध्यान रखना, ये बहुत खास बात है इसके अंदर, वो लिखी नहीं है मैंने इसमें, क्योंकि ये बी डी और ये ए सी आपस में बराबर होंगे तो ये चारों भुजाएं हमारी बराबर हो जाएंगी। तो यही हमें लिखना था यहाँ पे, समचतुर्भुज होगा। ये क्या था समीकरण नंबर, ये तो कर ही दिया हमने इसको, ठीक है। इसमें इसका मतलब ये सारी भुजाएं हमारी बराबर हो गई है, समांतर तो मैंने सीधे लिख दिया इसको, पी क्यू आर एस एक समचतुर्भुज होगा, क्योंकि ए सी और बी डी बराबर होते हैं तो इसके द्वारा सारी भुजाएं भी बराबर हो जाएंगी और समांतर भी हो जाएगी, तो ये समचतुर्भुज बन जाएगा।
प्रश्न चार, ए बी सी डी एक चतुर्भुज है जिसमें पी क्यू आर और एस क्रमशः भुजाओं A B, B C, C D और डी ए के मध्य बिंदु हैं। ए सी उसका एक विकर्ण है, दर्शाइए कि पहला है एस आर समांतर है ए सी और एस आर एक बटा दो ए सी के है, एस आर बराबर एक बटा दो ए सी। दूसरा है P Q equal to S R और तीसरा है पी क्यू आर एस एक समांतर चतुर्भुज है। यहाँ देखो दिखाया हुआ है ए बी सी डी, यानी ये ए बी सी और डी क्या है, ये एक चतुर्भुज है जिसमें पी क्यू आर और एस ये इनके मध्य बिंदु है क्रम से, इनको मिला दिया गया तो पी क्यू आर एस बन गया। पी क्यू आर एस को ही समांतर चतुर्भुज बताना है।
ये आपका आज का आखिरी सवाल है, इसका चौथा प्रश्न है ग्यारह दशमलव दो का। इसमें दिया क्या है, ये एक चतुर्भुज दिया हुआ है ए बी सी डी और पी क्यू आर एस क्रमशः इसके मध्य बिंदु, ए बी का मध्य बिंदु पी, बी सी का क्यू और सी डी का आर और डी ए का एस मध्य बिंदु है। सिद्ध क्या करना है, इसमें ए सी विकर्ण भी बताया गया। हमें क्या सिद्ध करना है, पहला एस आर ए सी के बराबर है, यानी कि ये एस आर जो है ये ए सी के समांतर है और इसका आधा है। चलिए और दूसरा क्या करना है, पी क्यू और एस आर बराबर हैं, यानी ये पी क्यू और एस आर बराबर हैं ये वाले। दूसरा ये जो चतुर्भुज बन जा रहा है, यानी ये वाला पी क्यू आर एस वाला, ये समांतर चतुर्भुज है। तो चलिए बच्चों देखते हैं इसको कैसे ये हल होगा। तो उपपत्ति पे चलते हैं हम। सबसे पहले देखते हैं इस वाले त्रिभुज में, त्रिभुज डी ए सी में। त्रिभुज कौन सा है, डी ए सी में। क्या है बात इसमें, एस और आर इनके मध्य बिंदु हैं। क्या लिखेंगे, एस व आर क्रमशः किस किस के, डी ए व डी सी के मध्य बिंदु हैं। जब बच्चों ये मध्य बिंदु होते हैं तो ये इसके समांतर होगा और आधा भी होगा। तो क्या हो जाएगा, इसको हम इधर लिख देते हैं। क्या बात सामने आई बच्चों इसमें, ये एस आर जो है वो समांतर हो जाएगा ए सी के और एस आर ही क्या होगा, हाफ ऑफ ए सी हो जाएगी। ये मिड पॉइंट थ्योरम कहती है, मध्य बिंदु की प्रमेय कहती है, जिसके आधार पे हम ये बोलते हैं। ये हो गया हमारे पास, सिद्ध हो गया हालांकि ये, लेकिन समीकरण नंबर एक हो गई। अब त्रिभुज बदल देते हैं, त्रिभुज नीचे वाला ले लेते हैं, त्रिभुज ए बी सी में क्या हो गया, पी एंड क्यू, पी व क्यू, ए बी व बी सी के मध्य बिंदु हैं, ए बी व बी सी के मध्य बिंदु हैं। देखिए मध्य बिंदु होने से क्या हो जाएगा कि ये इसके समांतर हो जाएगा, यानी कि पी क्यू समांतर हो गया किसके, ए सी के, और पी क्यू ही बराबर हो जाएगा हाफ ऑफ ए सी, यानी आधा हो जाएगा। ये दोनों मिलाकर समीकरण नंबर दो हो गई। समीकरण एक और दो से देखो क्या हो जाएगा, समीकरण एक व दो से क्या क्या हो गया हमारे पास बच्चों, ये जो है इसके समांतर है और इसका आधा है, ये इसके समांतर है और इसका आधा है, इसका मतलब ये दोनों समांतर और बराबर हुए। क्या हो जाएगा, एस आर बराबर कितना हो गया पी क्यू, और एस आर ही समांतर भी हो गया पी क्यू, इसलिए क्या हो गया, ये चतुर्भुज पी क्यू आर एस एक समांतर चतुर्भुज होगा।
ये इति सिद्धम होता है बच्चों, ऐसा सिद्ध हो जाता है। एक बार फिर से समझ लो बच्चों क्या दिक्कत है। इसमें सबसे पहले ये चतुर्भुज हमें दिया हुआ है ए बी सी डी और ये विकर्ण भी दे दिया है ए सी, साथ में P Q R S, A B का मध्य बिंदु, बी सी का मध्य बिंदु, सी डी का मध्य बिंदु और डी ए का मध्य बिंदु है। क्या करना है हमें सिद्ध? हमें सिद्ध करना था कि ये इसके समांतर है और इसका आधा भी है। तो ये यहाँ पे पहले वाला सिद्ध करने के लिए बताया गया है। दूसरे वाले में P Q और एस आर बराबर बताने के लिए कहा गया है, यानी पी क्यू, ये रहा पी क्यू और एस आर, ये दोनों बराबर से बताने के लिए कहा गया। और ये पूरा जो चतुर्भुज दिखाई दे रहा पी क्यू आर एस, ये समांतर चतुर्भुज सिद्ध करने के लिए बोला गया है। तो चलो देखते हैं इसमें सबसे पहले हमने क्या करा, इस वाले त्रिभुज को ले लिया। इस त्रिभुज में ये बताया ये एस बिंदु एडी का मध्य बिंदु है, आर बिंदु डीसी का मध्य बिंदु है। इसका मतलब ये लाइन इसके समांतर भी हुई और इसकी आधी भी होगी। तो ये समीकरण नंबर एक हो गई जो मैंने यहां पे लिखा हुआ है। त्रिभुज हमने नीचे वाला बदल दिया, ये एबीसी वाला त्रिभुज ले लिया। पी और क्यू क्या हुआ, ए बी का मध्य बिंदु है और बीसी का मध्य बिंदु है। इसका मतलब ये पी क्यू क्या हुआ, इसके समांतर हुआ और इसका आधा भी है, जो कि हमने दूसरे समीकरण में लिख दिया। अब यही देखना समीकरण एक दो से क्या करा, ये इसके बराबर और आधा है, ये इसके बराबर और आधा है, इसका मतलब ये दोनों बराबर होंगे और समांतर भी हो जाएंगे। तो ये बराबर और समांतर कर दिए, इसका मतलब पी क्यू आर एस क्या हुआ, एक समांतर चतुर्भुज हो गया। ये एक्सरसाइज बच्चों यहीं समाप्त हो रही है और आशा करता हूं कि आप लोगों को ये एक्सरसाइज समझ में आ गई होगी।
जरूर दबा के सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करें जिससे ज़्यादा बच्चों को फ़ायदा हो सके। और इस बेल आइकन को भी दबा लें जिससे मैं नया वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल सके। मेरे चैनल को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत thanks. इसी के साथ मैं आर एस प्रसाद आज का वीडियो यहीं समाप्त करता हूं और आशा करता हूं कि आप हर समय पढ़ते रहेंगे और अपने आप को सबसे ऊपर बनाए रखेंगे और स्टार लेते रहेंगे, स्टार की श्रेणी में रहेंगे। Thank you, have a nice day.